Hi friends, welcome to the UPSC PCS forum. आज हम comparison of tropical and temperate cyclone देखेंगे। इसके पहले जो इससे रिगार्डिंग जो डिटेल्ड वीडियो है वो मैंने पहले ही बना दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर ज़रूर देखिए, आपको ज़रूर हेल्प मिलेगा। क्योंकि ये जो टॉपिक है ना, ये बीपीएससी, यूपीएससी और सारे statepcs में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बी इट पीटी और मेंस। आज हम स्टार्ट करते हैं उनके डिफरेंस को। अगर आपको थोड़ा सा भी उनमें डाउट रहा होगा तो यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। Criteria of difference. Criteria of difference क्या है? डायमेंशन। डायमेंशन में हम देखते हैं कि जो TROPICAL CYCLONE होता है उसका जो डायामीटर जो होता है, हॉरिजॉन्टल डायामीटर, वो 200 टू 1000 किलोमीटर होता है, जबकि वर्टिकल एक्सटेंट इसका कितना होता है? 15 किलोमीटर। तो ये जो 200 टू 1000 किलोमीटर है ना, जबकि हम TEMPERATE CYCLONE में देखते हैं कि हॉरिजॉन्टल डायमीटर क्या होता है इसका, 1000 टू 3000 किलोमीटर होता है। तो इसके कंपैरिजन में जो इसका एरिया होते हैं, इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है TEMPERATE के कंपैरिजन में TROPICAL का जो डिस्ट्रीब्यूशन एरिया होता है वो क्या होता है, स्मॉलर होता है। और इसके पीछे का लॉजिक मैंने बताया था कि जो TROPICAL CYCLONE है उसका फॉर्मेशन कहाँ पे होता है, ओनली ऑन ओशियन में। ओशियन पे फॉर्मेशन होता है, TROPICAL CYCLONE का फॉर्मेशन होता है सिर्फ, जबकि TEMPERATE CYCLONE का फॉर्मेशन लैंड और ओशन दोनों पे होता है। ओके, इस वजह से क्या होता है कि इसका जो हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन है, डायमीटर जो है वो क्या है, 1000 टू 3000 किलोमीटर है, जबकि TROPICAL CYCLONE इसके कंपैरिजन में क्या है, स्मॉलर है। वर्टिकल एक्सटेंट जो TROPICAL CYCLONE का होता है वो ज़्यादा होता है। इसका वर्टिकल एक्सटेंट ज़्यादा होने का पीछे क्या होता है, क्योंकि हमने देखा था यहाँ पे राइजिंग ऑफ एयर होता है, कन्वर्जिंग राइजिंग ऑफ एयर होता है, ठीक है। हीट ऑफ कंडेंसेशन का बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है। और हीट ऑफ कंडेंसेशन क्या करती है, प्रमोट करती है राइजिंग ऑफ एयर को, जिस वजह से जो इसकी हाइट होती है जो TEMPERATE CYCLONE होते हैं उसके कंपैरिजन में ज़्यादा होती है। जबकि TEMPERATE CYCLONE का जो हाइट होता है वो कहाँ तक, वर्टिकल एक्सटेंट होता है इसका 9 टू 12 किलोमीटर। शेप देख लेते हैं। जो TROPICAL CYCLONE होता है उसका जो शेप होता है वो सर्कुलर होता है, ठीक है। जो इनर पार्ट होता है, जो सेंट्रल पार्ट होता है, वहाँ पे क्या होता है, लो प्रेशर जोन क्रिएट होता है, ठीक है, और यहाँ पे फिर हाई प्रेशर जोन क्रिएट होता है, और ये सर्कुलर होते हैं, ऐसे ऐसे मूव करते हुए ये आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जबकि जो ट्रॉप TEMPERATE CYCLONE होता है वो क्या होता है, उसका शेप इलिप्टिकल शेप होता है। यहाँ पे दो कंट्रास्टिंग एयर का क्या होता है, कन्वर्जेंस होता है, और जिस वजह से क्या होता है, ये जो कोल्ड एयर मास है वो वार्म एयर मास के लिए क्या करता है, उसको पुश करता है और इसको राइज करने देता है, ठीक। तो इसका जो शेप होता है वो क्या होता है, इलिप्टिकल शेप होता है। नेचर ऑफ सरफेस, जो TROPICAL CYCLONE होता है ना उसमें नेचर ऑफ सरफेस कैसा होना चाहिए, इसका nature of surface form only over tropical ocean और सीज, ठीक है। होमोजेनियस रीजन होना चाहिए इसके लिए, जो कंटिन्यूअस क्या प्रोवाइड कर सके, continuous moisture containing air mass provide कर सके। जबकि जो TEMPERATE CYCLONE होता है वो बोथ लैंड और सी दोनों पे इसका फॉर्मेशन होता है, कहाँ पर, टेम्परेट लैटिट्यूड में। Force responsible for formation of what, TROPICAL CYCLONE। जैसे मैंने अभी वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया कि फोर्स ऑफ जो फोर्स क्या होता है इसका रिस्पॉन्सिबल, जो फोर्स जो होता है इसके फॉर्मेशन में जो रिस्पॉन्सिबल होता है वो क्या होता है, लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन। जबकि TEMPERATE CYCLONE में कौन क्या फोर्स काम करती है, कंट्रास्टिंग प्रॉपर्टीज काम करती है। यहाँ पे जो दो एयर होती है, जो दो कंट्रास्टिंग प्रॉपर्टीज होती है, जिसमें से जो कोल्ड एयर होती है, जो कोल्ड एयर मास होती है, क्या करती है, वो पुश करती है, वो बैरियर का काम करती है, ओके। और जिस वजह से क्या होता है, फ्रंटल वेज का फॉर्मेशन होता है और वार्म एयर मास राइज करता है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होना चाहिए इनका, स्टीप प्रेशर ग्रेडियंट होना चाहिए। TROPICAL CYCLONE में प्रेशर ग्रेडियंट, ग्रेडियंट क्या होना चाहिए, स्टीप होना चाहिए। जबकि जो TEMPERATE CYCLONE है वहाँ पे प्रेशर ग्रेडियंट कैसा होता है, low pressure gradient. It's normal phenomena due to its, it's, it's normal due to this it is not so much intense. ये जो फिनोमिना है ना टेम्परेट लैटिट्यूड का, मिड लैटिट्यूड का एक नॉर्मल फिनोमिना होता है, और जिसकी वजह से ये जो TEMPERATE CYCLONE है ये क्या होता है, ये मच इंटेंस नहीं होता है in comparison to what, in comparison to TROPICAL CYCLONE। Next देखते हैं विंड वेलोसिटी। जो विंड वेलोसिटी जो होती है TROPICAL CYCLONE की वो क्या होती है, एबव 120 किलोमीटर पर आवर, क्योंकि ये हाईली इंटेंस्ड होते हैं, ठीक है। जबकि जो TEMPERATE CYCLONE होता है उसकी जो विंड वेलोसिटी होती है अप टू 60 किलोमीटर होती है, और 60 किलोमीटर किसका होता है, बॉम्ब साइक्लोन का। बॉम्ब साइक्लोन आजकल काफ़ी न्यूज़ में रहता है, आपने सुना भी होगा। Bomb cyclone is intense cyclone ये जो बॉम्ब साइक्लोन होता है वो क्या होता है, इंटेंस साइक्लोन होता है। और यहाँ पे जो प्रेशर ग्रेडियंट होता है ना इस टाइप के साइक्लोन में, वो क्या होता है, स्टीप होता है और विंड वेलोसिटी भी बहुत। प्रेशर ग्रेडियंट जहाँ पे भी स्टीप होगा तो वहाँ पे क्या होगा, स्टीप होगा तो जो वेलोसिटी होगा वो तो ज़्यादा ही होगा ना। आपने ये सिंपल सा कंसेप्ट आपको भी पता होगा कि जैसे ही अगर प्रेशर बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है तो वहाँ पे वेलोसिटी भी तो हाई होगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं एसोसिएटेड वेदर, इनसे रिलेटेड कौन-कौन से वेदर अकर होते हैं। तो tropical dominance of cumulonimbus cloud, cirrus clouds on the torrential downspout, always associated with lightning and thunder. ये जो TROPICAL CYCLONE होता है इसमें क्या होता है, वर्टिकल फॉर्मेशन होता है किसका, क्लाउड्स का वर्टिकल फॉर्मेशन होता है। और वर्टिकल जैसे ही वर्टिकल फॉर्मेशन होगा क्लाउड का तो वहाँ पे किसको वर्टिकल क्लाउड्स किसको बोलते हैं, क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स को बोलते हैं, ठीक है। और ये क्या होता है, ये वर्टिकल होगा तो ये लिमिटेड एक्सटेंट के लिए होता है, और लिमिटेड एक्सटेंट जहाँ पे भी होगा वहाँ पे क्या होगा, टोरेंशियल डाउनपोर होगा, ठीक है। क्लाउड्स के बारे में मैंने डिटेल से वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं। ये ऑलवेज एसोसिएटेड होता है क्या, लाइटनिंग और थंडर से। वर्टिक जब मैंने पढ़ाया था ना वर्टिकल क्लाउड्स के बारे में, तो मैंने वहाँ पे एक्सप्लेन किया था कि लाइटनिंग और थंडर का फॉर्मेशन का, थंडर फॉर्मेशन का क्या प्रोसेस होता है, वहाँ पे निगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज कैसे एक दूसरे को, और वहाँ पे एयर जो क्या काम करता है, बैड कंडक्टर का काम करता है। तो इसका डिटेल्ड मैंने बताया हुआ, आप जाके देख सकते हैं। जबकि associated weather with related with किससे, TEMPERATE CYCLONE में डोमिनेंस ऑफ स्ट्रेटस क्लाउड, और स्ट्रेटस क्लाउड क्या होते हैं, सिटिंग लाइक होते हैं, ठीक है। Medium to heavy precipitation last, medium to heavy precipitation last for many because they are very large. जैसे कि मैंने बताया कि जो TROPICAL CYCLONE होता है वो क्या होता है, वो लिमिटेड एक्सटेंट के लिए होता है और बहुत mostly two hours to three hours का होता है। उस जबकि जो TEMPERATE CYCLONE होता है इसका एरिया भी तो बहुत लार्ज होता है। इसका हमने हॉरिजॉन्टल जो डायमेंशन देखा था, हॉरिजॉन्टल डायमीटर देखा था, वो one thousand to three thousand kilometre था, ठीक है। तो ये काफ़ी टाइम तक चलता रहता है और इससे रिलेटेड जो क्लाउड होते हैं वो क्या होते हैं, स्ट्रेटस क्लाउड्स होते हैं। और जो रेनफॉल होती है वो मीडियम टू हैवी रेनफॉल होती है। डायरेक्शन ऑफ ट्रैवल क्या होता है, जो TROPICAL CYCLONE है उसका फॉर्मेशन क्या है, ईस्ट टू वेस्ट होता है। इसमें ईस्टर्लीज का बहुत बड़ा रोल होता है। जबकि जो TEMPERATE CYCLONE है उस वो कैसे विंड कैरी करते हैं, वेस्ट टू ईस्ट।
यहाँ पे वेस्टर्लीज बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। नेक्स्ट देखते हैं फ्रीक्वेंसी। ये east west wind related system मैं यहाँ पर डिटेल से नहीं बता रही हूँ क्योंकि ये सारे वीडियोस मैंने पहले ही बना दिए हैं। अगर आप, इसलिए मैंने सारे वीडियोस बनाए थे साइक्लोन के फॉर्मेशन, क्योंकि ये छोटे छोटे टर्म हमसे हमें हेल्प करते हैं इस कंसेप्ट को समझने में, ठीक है। और साइक्लोन फिर हमारे लिए बहुत ईजी हो जाता है। इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होना चाहिए? Represent aberration of tropical atmosphere. Maximum 100 tropical cyclone can be formed in a year. जो TROPICAL CYCLONE का फॉर्मेशन का जो फ्रीक्वेंसी होता है ना, वो मैक्सिमम 100 साइक्लोन हो सकता है, ठीक है। और जबकि in comparison to TROPICAL CYCLONE जो TEMPERATE CYCLONE का जो फॉर्मेशन का जो फ्रीक्वेंसी होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, because they represent mechanism of heat transfer में। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हीट ट्रांसफर होता है ना मिड लैटिट्यूड, तभी तो कंट्रास्टिंग प्रॉपर्टीज ऑफ एयर एक दूसरे से मैच करते हैं, मिलते हैं। तो यहाँ पे हीट ट्रांसफर मिडिल और हायर लैटिट्यूड के बीच में, और इस तरीके से इसका फॉर्मेशन होता है, ठीक है। डिस्ट्रक्शन, अब कौन ज़्यादा डिस्ट्रक्शन क्रिएट करता है? जो TROPICAL CYCLONE होता है वो destruction due to high wind velocity and heavy deluge of precipitation, जबकि जो destruction created by the temperate cyclone normally they are not destructive unless other phenomena, phenomena superimpose, जैसे इसकी टॉर्नेडोज। टॉर्नेडोज के बारे में मैं अगले क्लास में डिस्कस करूँगी। अब हम इसका डिसिपेशन और डिके देख लेते हैं। Dissipation and decay of the cyclone. TROPICAL CYCLONE जो होता है, when they move on land energy cut off, move on colder sea temperate region heat required to fuel the system is clearly vanish. मतलब क्या हुआ कि इससे रिलेटेड जो सबसे इंपॉर्टेंट TROPICAL CYCLONE के फॉर्मेशन से रिलेटेड क्या होता है, एनर्जी। इसको latent heat of condensation provide होना चाहिए। ये हीट अगर जब तक इसको प्रोवाइड मिल रहा है, जब तक इसको मिल रहा है, तब तक तो ये बहुत अच्छा काम करेगा। और जैसे ही लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन बंद हो जाएगा, सीज्ड हो जाएगा, तो TROPICAL CYCLONE का फॉर्मेशन खत्म हो जाएगा, ठीक है। TROPICAL CYCLONE रिलेटेड फिनोमेना क्या हो जाएगी, सीज्ड हो जाएगी। तो ये कब होता है, जैसे ही वो लैंड पे मूव करते हैं तो वहाँ पर तो वार्म और मॉइस्ट एयर नहीं होता है ना, तो वो राइजिंग करने में उतना ये नहीं होता। और यहाँ से क्या होता है, जो हीट ऑफ कंडेंसेशन है वो जैसे ही वार्म और मॉइस्ट एयर नहीं होगा तो कैसे वो ऊपर जाके कंडेंसेशन का फिनोमिना अकर होगा, ठीक है। और इस वजह से क्या होता है, जैसे वो लैंड तक पहुँचते हैं तो वहाँ पे एनर्जी कट ऑफ हो जाता है और इसका क्या होता है, फॉर्मेशन सीज्ड हो जाता है। नहीं तो मूव ऑन कोल्डर एरिया, अगर वो कोल्डर रीजन में भी जाते हैं तो वहाँ पर भी उनका जो हीट होता है वो सीज्ड हो जाता है, ठीक है।
और इस तरीके से tropical cyclone never completely die, they are present as weak low pressure centre. तो इससे क्या होता है ना कि जो TROPICAL CYCLONE होते हैं वो कंप्लीटली कभी भी डाई नहीं करते हैं, वो हमेशा लो प्रेशर सेंटर के रूप में जनरेट कर, अ, प्रेजेंस रहते हैं। और जैसे ही इस लो प्रेशर सेंटर को एक heat of condensation, latent heat of condensation energy provide किया जाता है, ये किसका फॉर्म ले लेते हैं, ये साइक्लोन का फॉर्मेशन करने लगते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं TEMPERATE CYCLONE। TEMPERATE CYCLONE में क्या होता है, कंट्रास्टिंग प्रॉपर्टीज होते हैं, और यहाँ पे कंट्रास्टिंग प्रॉपर्टीज जैसे ही खत्म होगा तो वो ऑक्लूजन स्टेट में आ जाएगा, और ऑक्लूजन का स्टेट क्या होता है, end of the TROPICAL CYCLONE। और ये जो होता है TROPICAL CYCLONE, अ, TEMPERATE CYCLONE, वो क्या होता है, कंप्लीटली वैनिश हो जाता है, जबकि TROPICAL CYCLONE, CYCLONE completely vanish नहीं होता है, वो लो प्रेशर सेंटर के रूप में हमेशा प्रेजेंस रहता है। सैफिर सिम्पसन स्केल को यूज किया जाता है किसके लिए, to measure the TROPICAL CYCLONE intensity based on velocity of cyclone causes damages. और साइक्लोन का वेलोसिटी जितना होगा वो उतना ही डैमेज क्रिएट करेगा। ओके फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। लेक्चर अच्छा लगे तो शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much, bye, good night.